अगर आप में चानल पर नहीं है तो चानल को सब्सक्राइब करें वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेर और कॉमेंट करें तो शिक्षा निदेशाल दिल्ली सरकार द्वारा 18 नवेंबर 2021 के लिए हिंदी की कारपत्रिका है क्रम संख्या 112 एक अक्षा 5 के लिए कारपत्रिका है पाठे पुस्तक रिमजिम से ली गई है पाठ का नाम है स्वामी की दादी यहां विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे यहां आपने शिक्षक या शिक्षिका का नाम लिखेंगे नमस्ते प्यारे बच्चों आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्त और खुश होंगे प्यारे बच्चों आप सभी ने पाठ स्वामी की दादी पढ़ा जिसमें स्वामी अपनी दादी को अपने दोस्त राजम की कहान सुनाता है तो आईए पाठ में आई इन पंक्तियों को बोल कर पढ़ते हैं दादी जब राजम चोटा सा लड़का था तो उसने शेर मारा था सच बड़ा बहादूर लड़का है तुम यह बात मुझे खुश करने के लिए कह रही हो तुम्हें यकीन नहीं हुआ होगा स्वामी नाथन ने बड़े उत्सहा से कहानी शुरू की राजम के पिता एक जंगल में डेरा डाले हुए थे राजम उनके साथ था बच्चों जब आपने इन पंक्तियों को पढ़ा तो आपने महसूस किया होगा कि पढ़ते हुए आप कहीं पर कम दे रुके कहीं जादा और कहीं कहीं पर आप बिना रुके पढ़ते चले गए क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों हुआ ऐसा इन वाक्यों में आए कुछ विराम चिन्नों जैसे कि ये विराम चिन्न होते हैं इनके कारण हुआ है तो विराम का अर्थ हमारे पास होता क्या है रुकना या ठहराओ ठीक है हमारे पास पूर्ण विराम चिन्न उसका ये इस तरीके से उसको हम लिखते हैं इसका प्रयोग हम क्यूं करते हैं वाक्य पूरा होने पर वाक्य के अंत में करते हैं जैसे कि दो शेर राजम पर जपते थे यहां ये वाक्य पूरा हो गया तो इसके अंत में हमने ये पूर्ण पूछते या लिखते हैं, उस समय पे करते हैं, जैसे कि उसे गड़ित में कितने नंबर मिले, अब कितने, यानि कि प्रश्ण पूछा गया तो अंत में क्या आजाएगा, प्रश्ण वाजक चिन्न, अगला आता है अल्प विराम चिन्न, इसका प्रयोग वाक्य में कुछ देर अगर हमें रुकना हो तब हम करते हैं और इसमें बोलते समय पूर्ण विराम से कम देर विराम दिया जाता है जैसे कि बक्से में इलाइची अब हमें थोड़ी देर रुकना पड़ा तो उसके लिए हमने ये अल्प विराम चिन्न लगाया लॉंग और सुपारी रखे हुए थे और यहां पर वाक्य खतम हो गया तो पूर्ण विराम चिन्न आ गया अगला है विसमें आदी बोधक चिन्न ये इस तरीके का होता है इसका प्रयोग अगर दुख हो कोई खुशी हो या आश्रे हो या घ्रणा इस तरीके के भाव अगर प्रकट करने हो वाक्य में तो ये चिन्न हम इस्तमाल करते हैं जैसे कि ओ दादी जैसे वो अभी थोड़ा सा आश्रे में है या फिर वो दादी को थोड़ा बोल रहा है कि आश्रे प्रकट करके बोल रहा है दादी को तो इसलिए दादी के बाद ये चिन्न आ गया तुम नहीं जानती राजम कितनी ऊची चीज है ठीक है? अब आगे देखते हैं स्वामी नातन को समझ नहीं आ रहा कि नीचे लिखे वाक्यों में वै कहा पर कौन सा विराम चिन्न लगाए तो क्या आप सही जगे पर उप्युक्त विराम चिन्न लगाने में उसकी मदद करेंगे? और विराम चिन्न लगाने के बाद इन पंक्तियों को उचित हाव भाव के साथ बोल कर भी पढ़ेंगे तो देखो बस काफी है दादी उसने रूखे स्वर में कहा अब यहाँ पर वो रुका है थोड़ी देर के लिए रुका है तो इसलिए यह अल्प विराम चिन्न लगाने में तुम्हें राजम के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ अब यहाँ पर वाक्या खतम हो गया इसलिए पोण विराम जानती हो अब फिर से थोड़ी देर के लिए रुका हो तो अल्प विराम चिन्न ला गया उसे गणित में कितने नंबर मिलते हैं अब कितने प्रश्न पूछा है तो प्रश्न वाचक चिन्न तो सारे नंबर मिलते होंगे अब दादी ने कहा सारे नंबर मिलते होंगे और वो भी थोड़ी देर के लिए रुख गई इसलिए अलब विराम चिन है ना, और ये उस से पूछ रही है स्वामी से पूछ रही है कि है ना, सारे नंबर मिलते होंगे ना तो इसलिए प्रश्ण वाचक चिन दादी ने पूछा अब यहाँ पर वाक्य खतम हो गया तो पोण विराम अरे नहीं तो वो आश्रे दिखा रहा है तो इसलिए ये विसमे आदी बोधक चिनना आ जाएगा उसे सौ में से नब्बे मिलते हैं यहाँ पर वाक्य पूरा हो गया तो पोण विराम चिनन इस तरीके से इनको हम लिखेंगे और अभिभावकों के लिए सुझाओ रहेगा कि बच्चों को बाचीत करते हुए बताईए कि जिस प्रकार उचित हाओ भाव और स्वर में उचित उतार चड़ाओ से कही गई बात को प्रभावपूर्ण बनाया जा सकता है उसी प्रकार बोलते समय यदि मीठे और आदरपूर्ण शब्दों का प्रयोग किया जाता है तो कही गई बात का महत्व और भी अधिक हो जाता है और इसी के साथ साथ कोरोना से बचने के लिए अपने हाथों को साबुन वैपानी से नियमित रूप से सभी को धोते रहना है तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेर और कॉमेंट करें चानल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में